साहू के बाद अब इस फिल्म में नजर आएंगे बाहू बली प्रभास निभाएंगे ये अनोखा किरदार सूपर स्टार प्रभास साहू के काम्याभी के बाद अपने अगले प्रजेक्ट के लिए तयार है उनकी अगली तेलुगु फिल्म पीरियड ड्रोमेंटिक ड्रामा होगी जिसका निर्देशन राधा कृष्ण करेंगे रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म का नाम जान होगा हलाकि अभी तक इसकी अधिकारिक गोशना नहीं हुई एक सोर्स से पता चला है कि साहो के बाद प्रभास अब फिल्म जान में नज़र आएंगे इसमें वो एक ऐसे शक्स की किरदान में दिखेंगे जो हाथों की रेखाय बढ़ता है आपको बता दे कि इस प्रोजेक को पिछले साल हैदराबाद में अधिकारिक तौर पर एक सरिमनी में लांच किया गया था फिल्म के शूटिंग मुख्य तौर पर विदेश में ही होनी थी इसके अलावा इसकी शूटिंग 2018 के नवंबर में ही शुरू हो जानी थी लेकिन साहो में देरी की वज़े से इसे पोस्ट पॉन करना पड़ा इस फिल्म के लिए अभिनेतरी पूजा हेगडे को मुख्य किरदार के लिए साइन किया गया था उस वक्त एक इंटर्वे में पूजा ने ये भी कहा था कि वो और प्रभास फिल्म की शूटिंग से पहले मुंबहे में एक वरक्शाप में हिस्सा लेंगे इस फिल्म को गोपी कृष्णा मुवीज और यूवी क्रियेशन मिलकर प्रोडूस करेंगे गोड़ तलब है कि प्रभास की हाल ही में रिलीज हुई फिल्म साहुने बॉक्स ओफिस पर कमाई के मामले में कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम किये है फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर 424 करोड रुपे से भी ज्यादा का कारोबार किया है खास बात ये है कि इसके हिंदी वर्जन ने ही डेट करोड रुपे से ज्यादा का बिजनेस किया है फिल्म में प्रभास के साथ शदा कपूर लील जूल में नजर आई थी